तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यह देखिए बहुत अच्छी सानदार फ्लावरिंग हो रखिए वो देखिए लास्ट में एक बर्ड यह ओपनिंग को है अभी ओपन होने वाला है और एक बर्ड और है तो दोस्तों यह बहुत अच्छी वराइटी है जैसे कि आप देखें इसमें बहुत सारे पैटल्स हैं और देखिए एक अभी एक खिलने वाला है एक खिला हुआ है और एक बर्ड बहुत यह बहुत ज्यादा बुशी है इसलिए मैं दिखा शायद दिखा पाऊं और यह बहुत देखो दिख रहा है वह चोटा बड़ा है अभी यह मैंने अपने जहां पर वाल का ट्रेंगल बनता है वहां पर रखावाए देखिए एक तरफ लोटस है और एक तरफ वाटर लिली है यह वाटर लिली का प्लांट अब इसमें है नहीं बट इसमें आती रहती है फ्रिक्वेंटली ग्लूमिंग होती रहती है दोस्तों आप भी जो भी लोटस आप लगाएं अपने यहां पर वो ऐसे ही होना चाहिए जिसके पैटल्स जादा हो जिसके जादा पैटल्स होते हैं वो काफी दिनों तक खिला रहता है और जो कम पैटल्स वाले होते हैं देशी होते हैं वो दो दिन तीन दिन से जादा तो यह कंफर्म कर लें कि उसके पैटल्स ज्यादा हैं के नहीं